चलिए आज के इस वीडियो पे मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि जो National Scholarship Portal में जो आपका UMBRELLA SCHEME को Apply करने का प्रोसेस कैसे कैसे करेगा वो मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। हालांकि काफ़ी सारे लोगों ने scholarship Apply कर दिया होगा, क्योंकि most of the us are like रहा नहीं जाता वाला कैटेगरी में आता है, जिसके चलते काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी कर चुका होगा scholarship वगैरह को, ठीक है। तो फिर भी काफ़ी सारे लोग अभी भी होंगे कि जो अभी तक Apply नहीं किया है ऐसे वाला, तो उनके लिए ये काम आ सकता है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला चीज़, आप कोई भी डिवाइस यूज़ करो, चाहे मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप जो भी है, वहाँ कोई सा भी ब्राउज़र ओपन करना है और ब्राउज़र ओपन करके आपको NSP टाइप करके सर्च करना है। पहला जो लिंक आएगा National Scholarship Portal का, उस पर क्लिक करके आपको ओपन कर लेना है। तो आपका National Scholarship Portal का कुछ इस प्रकार से आ जाएगा होम पेज जो। फिर आप गौर करोगे ऊपर में यहाँ पे आपको देश देश करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है, देश देश करके है, तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। मुझे नहीं पता एग्जैक्टली उसको क्या कहता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे देश देश करके है करके बस आपको बता रहा है, कोई सिंबल है, तो उसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो वहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड पे नज़र आएगा। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा Apply For Scholarship, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि Apply for OTR, Apply for scholarship, register institute, ऐसे करके स्कीम्स ऑन NSP करके काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाला है कि Apply करने वाला है scholarship. तो Apply करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे Apply For Scholarship का ऑप्शन पे हम क्लिक करेगा, ठीक है। तो वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेगा कि आपका नेक्स्ट इंटरफेस में यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए सबसे पहला चीज़ आपको चाहिए OTR, जिसको हम वन टाइम रजिस्ट्रेशन करके जाना जाता है, वो चाहिए। और उसके साथ जो आपका पासवर्ड है उस OTR का पासवर्ड, वो दो चीज़ आपको चाहिए होगा, जिसको आपको यहाँ पे इंटर करके फिर आपको ये कैप्चा को नीचे में फिल करके फिर लॉगिन पे क्लिक करके आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि काफ़ी सारे लोग हो सकते हैं कि जिसके पास OTR नहीं है और उसके उसको नहीं पता OTR के बारे में, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मेरा पिछले वाला वीडियो में मैंने वहाँ पे बताया गया था कि OTR का जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर, उसको हम कैसे करके रिकवर कर सकता है, ठीक है। तो उसको हम यहाँ से फॉरगॉट OTR पे जाके हम रिकवर कर सकते हैं और पासवर्ड को भी हम फॉरगॉट पासवर्ड पे जाके रिकवर कर सकते हैं। तो उस पार्टिकुलर वीडियो पे मैंने काफ़ी सारे डिटेल्स में बताया गया है कि कैसे करके OTR को रिकवर करना है। और वैसे तो OTR सभी को मिला होगा, जो लास्ट लास्ट ईयर जिन्होंने भी मतलब scholarship Apply किया था सबको OTR जो मिला होगा। तो उसको रिकवर करने के लिए आप फॉरगॉट में जाके कर सकते हैं। और आपको लास्ट ईयर आपने Apply नहीं किया था, ऐसे कुछ होने से तो आपको नहीं मिला होगा। तो ऐसे होने से आप यहाँ पे न्यू यूज़र करके रजिस्टर योर सेल्फ का ऑप्शन पे क्लिक करके तो आपका आधार कार्ड का मदद से आप जो रजिस्टर कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे OTR नंबर भरना है, पासवर्ड, फिर कैप्चा, उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करके आपको लॉगिन कर देना है, ठीक है।
तो लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेगा तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, कुछ पॉपअप लॉग इन सक्सेसफुली करके। तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप ओके करके लॉगिन करोगे तो यहाँ पे आ, मैंने लास्ट ईयर ऑलरेडी अप्लाई किया था, जिसके कारण से यहाँ पे मेरा लास्ट ईयर वाला डिटेल्स जो शो कर रहा है और यहाँ पे रिन्यू के लिए हमको यहाँ पे शो हो रहा है। लेकिन मुझे यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मुझे ये वाला को अप्लाई नहीं करना है। तो हमको ये वाला अप्लाई नहीं करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको हमको सबसे पहले विड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। तो विड्रॉ करके फिर मुझे न्यू से प्रेस से अप्लाई करना है। तो आप लोगों में से भी काफ़ी सारे लोग हो सकता है कि जिसको लास्ट ईयर का वाला को विड्रॉ करके फिर नया से अप्लाई करना है, ऐसे भी हो सकते हैं। या फिर आपका लास्ट ईयर कुछ अलग स्कीम में था और अभी अलग स्कीम में अप्लाई कर, करने जा रहा है, ऐसे कुछ हो सकते हैं। तो ऐसे कोई भी केस होने से तो आप सबसे पहले लास्ट ईयर वाला को विड्रॉ करना होगा, ठीक है। तो मैं भी यहाँ पे इस वाले इस वाला को विड्रॉ करके नया से प्रेस से करेगा तो आपको प्रेस से कैसे करना है वो पता चल जाएगा। तो विड्रॉ करने के लिए हम यहाँ पे सबसे फर्स्ट ये प्रोसीड वाला ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करेगा। इनकेस आप न्यू है और आपको यहाँ पे ऐसे कुछ दिखाई नहीं देता है तो आपको चिंता नहीं करना है। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको Apply प्रेस करके ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप जो कर सकते हैं। हालांकि हम भी यहाँ से डायरेक्ट Apply प्रेस पे क्लिक करके कर सकते हैं। तो ऐसे होने से मेरा बाद में जाके रिजेक्ट हो भी सकता है, क्योंकि मेरा ऑलरेडी यहाँ पे ऑलरेडी एक एक्टिव है, जो लास्ट ईयर मैंने अप्लाई किया था वो ऑलरेडी एक्टिव है। तो मुझे रिजेक्ट तो मुझे रिजेक्ट होने का यहाँ पे पूरा संभावना बनता है, जिसके कारण से सबसे फर्स्ट मुझे इसको एक्टिव वाला को विड्रॉ कर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो विड्रॉ कर लेने के लिए मैं यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेगा। तो प्रोसीड पे क्लिक कर, करने पर यहाँ पे कुछ डिटेल्स आ जाएगा लास्ट ईयर का। तो मुझे यहाँ पे आपको आप देख सकते हैं यहाँ लेफ्ट साइड पे कॉर्नर पर आपको यहाँ पे विड्रॉ एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो आप विड्रॉ एप्लीकेशन पे क्लिक करेगा तो आपको कुछ विड्रॉ करने का रीज़न पूछा जाएगा, तो वो चीज़ आपको फिल करके फिर विड्रॉ कर लेना है, ठीक है। तो उसके बाद मैं आगे नहीं जाऊंगा। तो विड्रॉ होने के बाद फिर मेरा यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। पहले क्या था कि यहाँ पे एक्टिव करके आ रहा था, फिर यहाँ पे विड्रॉ करके आ गया, ठीक है। तो मेरा ये वाला जो विड्रॉ हो गया है, अभी मुझे न्यू से करना है, यानी कि प्रेस से। तो मुझे प्रेस से करने के लिए यहाँ पे लेफ्ट साइड कॉर्नर पर आपको यहाँ पे प्रेस Apply प्रेस का ऑप्शन है, तो Apply प्रेस पर हम क्लिक करेगा, ठीक है। तो Apply प्रेस पर क्लिक करने पर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से गाइडलाइंस आ जाएगा, तो जिसको आप पढ़ सकता है, ठीक है। तो पढ़ने के बाद फिर यहाँ पे दो चेक बॉक्स मिलेगा, जहाँ पे आप क्लिक करके चेक मार्क दे देना है, और यहाँ पे I agree का ऑप्शन होगा, जहाँ पे आप क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो आगे प्रोसीड करने पर आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, जहाँ पर आपको यहाँ पे अपना जो परमानेंट एड्रेस का जो स्टेट है वो, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं अरुणाचल का हूँ तो यहाँ पे मैंने अरुणाचल प्रदेश सिलेक्ट कर लिया है। तो अगर आप अरुणाचल प्रदेश का है लेकिन आप दिल्ली में पढ़ाई कर रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश का है आप चेन्नई में पढ़ाई कर रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश का है या कहीं दूसरा जगह पे पढ़ाई कर रहे हैं, ऐसे कुछ होने से भी आपको यहाँ पे अरुणाचल सिलेक्ट कर, अगर आप अरुणाचल प्रदेश का ST स्टूडेंट हो तो, ठीक है।
तो ये होने के बाद फिर आपको यहाँ पे scholarship कैटेगरी में आपको यहाँ पे आ, ये पोस्ट मैट्रिक वाला सिलेक्ट कर लेना है देख के। उसके बाद फिर आपको एप्लीकेशन टाइप में यहाँ पे एक scholarship और एक इंसेंटिव करके आपको देखने को मिल सकता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, scholarship को सिलेक्ट करना है, चाहे आप जो भी हो, ठीक है। तो ये बेसिक सा चीज़ सिलेक्ट करके फिर आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करेगा, यहाँ पे आपको और एक बार पूछा जाएगा कि प्रोसीड करेगा क्या, तो आप यहाँ पे ओके कर देना, यानी कि प्रोसीड करेगा। तो प्रोसीड करने के साथ ही साथ यहाँ पे कुछ इस प्रकार से पॉपअप आ जाएगा, जहाँ पे please go to my application page to complete your application process. तो यहाँ पे आप ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे दो चीज़ दिखाई दे रहा है। सबसे पहला चीज़ तो वो है कि जो मेरा लास्ट ईयर का है, जिसको मैंने यहाँ पे देख सकते हैं विड्रॉ कर चुका है। अभी दूसरा जो अभी न्यू एप्लीकेशन है, जो प्रेस है, जो अभी एक्टिव है, ठीक है, लेकिन अभी तक मैंने Apply नहीं किया है। तो Apply करने के लिए यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, तो प्रोसीड का ऑप्शन पे हम क्लिक करेगा, ठीक है। तो प्रोसीड का ऑप्शन पे क्लिक करने पर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है। लेफ्ट साइड पे यहाँ पे फिल एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करना है फिल एप्लीकेशन का ऑप्शन पे। तो फिल एप्लीकेशन का ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। आपका बेसिक से डिटेल्स वगैरह कुछ कुछ चीज़ यहाँ पे आ जाएगा जिसको आपको देखना है, ठीक है। देख के फिर वो सब कुछ कुछ चीज़ बेसिक सा चीज़ जो यहाँ पे ऑटोमेटिक आया है वो आपका आधार कार्ड बेस से आ सकता है, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको कुछ डिटेल्स इंटर करना है, जहाँ पे जैसे कि कम्युनिटी पे अपना कम्युनिटी सिलेक्ट कर लेना है और रिलीजन जो भी है आपका, जैसे कि मैंने यहाँ पे आदर्श सेलेक्ट कर लिया है। एनुअल फैमिली इनकम, जो आपका इनकम सर्टिफिकेट में जितना अमाउंट है ये वो सेम होना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने एट्टी थाउजेंड कर दिया और आपका इनकम सर्टिफिकेट में वन लाख है, ऐसे नहीं होना है, दोनों का अमाउंट का नंबर सेम होना है, ठीक है। तो डिसेबल है तो आप येस करना है, अदरवाइज नो कर देना है। और पेरेंट्स का जो प्रोफेशन है वो आप कर सकता है, अदरवाइज आप मेरा जैसे अदर्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। और मैरिटल स्टेटस में आप जो जो भी है आप अपना हिसाब से देख के कर लीजिएगा। उसके बाद जो पेरेंट्स का ये वाला रिलेटेड को आप नॉट एप्लीकेबल डल डल सकता है, ठीक है। तो इनकेस आपका पेरेंट जो कोविड नाइन्टीन के समय में डेथ हो गया, ऐसा कुछ इशू होने से तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल को सिलेक्ट कर सकता है, ठीक है। उसके बाद फिर स्क्रॉल करने पर आपको नीचे में आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो भरने का जगह आ जाएगा, जहाँ पे आप देख के अपना परमानेंट एड्रेस को भर देना है। स्टेट तो ऑलरेडी सिलेक्ट है और उसका डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है और लोकेलिटी सिलेक्ट करके फिर बाकी सारी डिटेल्स को डालना है। फिर आपको नीचे पे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करने पर तो आपका जो यहाँ पे जो आपका प्रेजेंट कोर्स का जो इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करने का जगह जो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सिलेक्ट योर इंस्टीट्यूट, तो इसमें क्या करना है कि आपको अपना इंस्टीट्यूट को सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको एक गेट इंस्टीट्यूट का ऑप्शन है जिस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो गेट इंस्टीट्यूट पर क्लिक करने पर आपका कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है कि आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो सबसे पहला चीज़ आपको यहाँ पे आपका इंस्टीट्यूट कौन सा स्टेट में है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मान लो कि आप अरुणाचल प्रदेश में पढ़ रहे बोलने से तो अरुणाचल प्रदेश सिलेक्ट कर लीजिए। फिर डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लीजिए कि आपका इंस्टीट्यूट जो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर आपका आ, ये दो चीज़ को सिलेक्ट करके भी आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेगा तो भी आपको मिल सकता है। अदरवाइज आप ये दोनों को सिलेक्ट करके फिर यहाँ पे आप अपना इंस्टीट्यूट का पूरा नाम को डाल के टाइप करके फिर सर्च कर सकता है, उसके बाद भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इनकेस आप अरुणाचल प्रदेश का है लेकिन बाहर में पढ़ाई करता है ऐसे कुछ होने से, तो आप यहाँ पे स्टेट में मान लो कि आसाम में पढ़ाई करते हैं तो यहाँ आसाम सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टेट में वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आता है वो सिलेक्ट करके इंस्टीट्यूट नाम को भी सिलेक्ट टाइप करके सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज क्योंकि इंस्टीट्यूट नेम सेम वाला काफ़ी सारे होंगे और एक स्टेट का एक डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट हो सकता है, तो उसको अवॉइड करने के लिए आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम को पूरा अच्छा से टाइप करके सर्च कर लेना है, फिर आपको मिल जाएगा, ठीक है। वो सारा चीज़ करने पर आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे already state Arunachal Pradesh district Papum Pare और इंस्टीट्यूट राजीव गांधी यूनिवर्सिटी मैंने टाइप करके सर्च किया है, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे एक है जहाँ पे गोल करके एक है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है, तो वो सिलेक्ट हो जाएगा इस इंस्टीट्यूट को, ठीक है। तो सिलेक्ट हो जाने के बाद कुछ इस प्रकार से आएगा, तो यहाँ पे येस कर देना है। उसके बाद फिर येस करने के बाद फिर यहाँ पे आपका इंस्टीट्यूट का नाम पूरा डिटेल्स एड्रेस के साथ पूरा यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट क्लास कोर्स जो भी है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक करके। फिर आपका प्रेजेंट क्लास कोर्स ईयर है तो उसको भी आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक करके सिलेक्ट कर लीजिए। और क्लास स्टार्ट डेट को आप यहाँ पे देख के कर लीजिएगा। क्लास स्टार्ट डेट को काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसको आप कर सकते हैं। आपका जब एडमिशन करते वक्त जो आपका मनी रिसिप्ट है वहाँ पे कौन सा डेट है उस उसको भी आप डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, तो कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद ये जो एडमिशन रजिस्ट्रेशन इनरोलमेंट नंबर ये इतना मैंडेटरी भी नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको डालने मन होने से डाल सकता है, तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये ये भी इतना खास तो नहीं है, फिर भी आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। उसके बाद नीचे में जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे अपना जो प्रेजेंट क्लास कोर्स है मास्टर ऑफ आर्ट्स का है, तो एम ए कोर्स है, तो वो दो दो साल का होता है, तो यहाँ पे मास्टर ऑफ आर्ट्स करके टू इयर्स हो गया। और प्रेजेंट क्लास कोर्स में जैसे कि मैं फ़िलहाल फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर में है तो यहाँ पे वन होगा। उसके बाद फिर क्ला, क्लास का जो प्रेजेंट क्लास का स्टार्ट डेट को आप अपना मनी रिसिप्ट का अकॉर्डिंग कर सकते हैं, अदरवाइज आप अगस्त महीना का कोई भी डेट को आप यहाँ पे डाल सकते हैं, तो कोई इशू नहीं है। उसके बाद फिर आप यहाँ पे ये वाला ऑप्शन को एडमिशन रजिस्ट्रेशन इनरोलमेंट नंबर इसको आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद फिर आपका एडमिशन रजिस्ट्रेशन इनरोलमेंट ईयर, तो यहाँ पे इनरोलमेंट ईयर को सिलेक्ट कर सकते हैं और अपना रोल नंबर यहाँ फिल कर सकते हैं। सेक्शन ज़रूरी नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे मोड ऑफ स्टडी में आप ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक करके आप सिलेक्ट कर लीजिए। इनकेस अगर आपका डिस्टेंस वाला कोर्स है तो आपको करस्पॉन्डेंस या डिस्टेंस कुछ ऑप्शन होगा तो वो सिलेक्ट कर लेना है। और रेगुलर वाला है तो रेगुलर और फुल टाइम, रेगुलर और फुल टाइम वाला को सिलेक्ट कर लेना है। और अगर आप हॉस्टल रहता है तो आप यहाँ पे येस करोगे, अगर आप नहीं रहता है तो नो करोगे, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे येस करता है तो आपको बाद में हॉस्टल का कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको प्रोवाइड करना होगा, तो उसके लिए आप हॉस्टल रहता है तो येस करो और नहीं रहता है तो नो करो, ठीक है। तो ये सारा चीज़ होने के बाद फिर आपको यहाँ पे आ, जैसे कि नीचे में काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं previous academic details, class ten ten class details, twelve class details, ऐसे करके काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। तो उसको फिल करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन ऑप्शन मिलेगा तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। ड्रॉप डाउन एरो जैसे वहाँ पे दिखाई दे रहा है उसको ड्रॉप डाउन ऑप्शन बोलते हैं। तो वहाँ पे क्लिक करेगा तो आपका डिटेल्स भरने जगह आ जाएगा, जैसे कि कुछ इस प्रकार से। तो मैंने ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे, ये वाला ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पे काफ़ी सारे डिटेल्स आ चुका है। तो यहाँ पे अपना प्रीवियस क्लास कौन सा इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी या कॉलेज में था वो उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिर कितना आ, कब पास हुआ था, पासिंग ईयर, उसके बाद कितना आपका previous class course qualifying exam वगैरह आप देख के कर लीजिए और परसेंटेज वगैरह, ठीक है। तो ऐसे ही सेम चीज़ आपको यहाँ पे क्लास टेन का इसमें भी ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक करके करना है और ट्वेल्व का इसमें भी करना है। और ये कॉम्पिटिटिव वाला को आप कुछ भी नहीं करके स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकता है, ठीक है। तो इतना ज़रूरी नहीं है। और अगर मेरा यहाँ पे तो मैं यहाँ पे मास्टर कोर्स का कर रहा है तो उसके कारण से यहाँ पे टेंथ ट्वेल्थ भी मांग रहा है। तो इनकेस अगर आप क्लास इलेवन में है बोलने से तो आपको यहाँ पे ट्वेल्थ वाला ऑप्शन शायद नहीं आएगा और इलेवन ट्वेल्थ में होने से आपको नहीं आएगा ये ऑप्शन। और अगर आप कॉलेज लेवल या यूनिवर्सिटी लेवल में है बोलने से तो आएगा, तो आप देख के उसको भर लीजिए। और ये कॉम्पिटिटिव वाला को आप छोड़ सकते हैं और नीचे में ऑप्शन है आपको सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके कर देना है। जैसे कि क्लास टेन या ट्वेल्थ में आप ड्रॉप डाउन ऑप्शन पे क्लिक करेगा तो ये सारा चीज़ आपको भरना पड़ेगा, रोल नंबर और वही सेम को कंफर्म के लिए, और कौन सा बोर्ड से, स्कूल का भी क्या होता है कि कोई न्यूज से होता है, कोई सी बी एस ई से होता है, कोई स्टेट बोर्ड से होता है, अलग अलग बोर्ड होते हैं, तो उसको आप देख के कर लीजिए। उसके बाद पासिंग ईयर वगैरह, परसेंटेज वगैरह देख के डाल देना है। तो सब कुछ ऐसे ही करने के बाद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है जहाँ पे आपको क्लिक करके आगे प्रोसीड कर देना है, ठीक है। तो आगे प्रोसीड करने के बाद यहाँ कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, जहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन है तो कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे एप्लीकेशन स्पेसिफिक यहाँ पे भी आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपका क्या स्कीम यहाँ पे अवेलेबल है वो यहाँ पे शो किया जाएगा।
और मेरा लिए यहाँ पे UMBRELLA scheme वाला है तो यहाँ पे एक सर्कल करके है, तो उसमें आप क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। फिर आप सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ऐसे करने पर यहाँ पे आर यू नॉट एम्प्लॉयड वगैरह आएगा, तो उसको आप देख के ये ऐसे नो कर देना है। फिलहाल मेरा यहाँ नो शो कर रहा है, तो यहाँ पे आप अपना हिसाब से ये ऐसे नो कर देना है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो सेवन नेक्स्ट पे जाने के बाद फिर यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का जगह आ जाता है, जहाँ पे आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार के सिंबल है, ठीक है। जहाँ जहाँ पे ये वाला सिंबल है वो मैंडेटरी वाला है, उसको जैसे भी आपको अपलोड करना है, ठीक है। और जहाँ पे नहीं है वो मैंडेटरी नहीं है, जैसे कि ये गैप सर्टिफिकेट हो गया और ये हॉस्टल सर्टिफिकेट हो गया, तो उसको आप देख के कर लेना है, ठीक है। और इसको अपलोड करने के लिए आपका डॉक्यूमेंट्स जो आपका पीडीएफ में होना है बोल के ज़रूरी नहीं है, हाँ। तो आपका पीडीएफ में होने से भी चलेगा, जेपीजीई फॉर्मेट में होने से भी चलेगा, ठीक है। दोनों में कोई से भी फॉर्मेट में होना है, लेकिन आपका साइज़ जो है कि आपका ज़्यादा बड़ा नहीं होना है और ज़्यादा कम नहीं होना है। तो जितना जितना साइज़ होना चाहिए वो सारा चीज़ यहाँ पे मेंशन है, वो आप देख के आप अपना डॉक्यूमेंट्स को आगे साइजिंग वगैरह को मिला के रख लेना है। उसके बाद यहाँ पे चूज फाइल पे जाके जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स जहाँ पे भी रखा है वहाँ से चूज करना है, तो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे जैसे कि ये मैंडेटरी नहीं वाला दो ऑप्शन है, एक जो गैप सर्टिफिकेट है और एक जो हॉस्टल वाला है। तो इनकेस अगर आप हॉस्टल वाला है तो ये हॉस्टल वाला को अपलोड करेगा, हाँ। और अगर आप हॉस्टल वाला नहीं है इसको आप छोड़ देना है, कुछ भी नहीं करना है, ऐसे ही छोड़ देना है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और इनकेस आप गैप किया है बोलने से तो आप गैप सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे डालना है, हाँ। और अगर आप गैप नहीं किया है बोलने से तो आपको गैप का कोई ज़रूरी नहीं होगा। तो यहाँ पे गैप बोले तो जैसे कि मान लो कि मैंने 2022 को ग्रेजुएशन हुआ था, तो 23 को मैंने ज्वाइन नहीं करके ऐसे ही बेरोज़गार पड़ा रहा है। उसके बाद इस साल मैंने फिर से मास्टर के लिए ज्वाइन किया है, ऐसे कुछ होने से मेरा गैप हो गया तो तो इसलिए मुझे वहाँ पे गैप सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा। अदरवाइज़ अगर आपने ग्रेजुएशन के साथ साथ मास्टर भी ज्वाइन किया है और मास्टर कंप्लीट के बाद भी आपने बीएड में इनरोल करके अभी बीएड में जा रहा है, ऐसे होने से भी आपको गैप का सर्टिफिकेट ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपका एजुकेशन जो कंटिन्यू चलता चलता आया है तो बीच में थोड़ा सा ब्रेक ले लेगा करके ऐसे कोई ब्रेक नहीं लिया है तो आपको गैप का ज़रूरी नहीं है, अदरवाइज़ आपको गैप प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ करने के बाद डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड होने के बाद फिर आपका कुछ इस प्रकार से नज़र नज़र आएगा, डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप व्यू एंड अपलोड का ऑप्शन कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो मैं मैं यहाँ पे आप जैसे कि मान लो कि यहाँ पे मैं अपना फॉर्म भर रहा है और मैं हॉस्टलर नहीं हूँ, तो मुझे यहाँ पे हॉस्टल का भी प्रोवाइड करना नहीं पड़ा और मैंने गैप भी नहीं किया, कंटिन्यू से मैंने अपना पढ़ाई को कंटिन्यू करते आया है। ऐसे होने से तो मैं गैप भी नहीं किया, तो मैंने यहाँ पे गैप सर्टिफिकेट भी नहीं डाला है। जो जो ज़रूरी है, जो जो मैंडेटरी है उसी को मैंने डाला है। उसके बाद ये दोनों को छोड़ दिया है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ ऐसे होने के बाद फिर यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है और उससे पहले फाइनल सबमिट करने से पहले आप यहाँ पे व्यू एंड डाउनलोड का ऑप्शन पे क्लिक करके सही डॉक्यूमेंट्स अपलोड हुआ है कि नहीं वो आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो सब कुछ सही है तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करेगा। तो फाइनल सबमिट पे क्लिक करेगा तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे पॉपअप आएगा, तो आपको येस कर देना है। येस करने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से फिर से आपको नया पॉपअप आएगा जहाँ पे आपको your application has been submitted successfully, please go to my application page to check application status. उसके बाद कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ओके का ऑप्शन है, ओके कर देना है। ओके करने के बाद कुछ इस प्रकार से आ जाएगा जहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। वापस से आपको आपका यहाँ पे जैसे कि ये वाला है तो यहाँ पे लास्ट में क्या है, प्रोसीड का ऑप्शन है, तो प्रोसीड का ऑप्शन पे क्लिक करना है दोबारा से, ठीक है। दोबारा से प्रोसीड का ऑप्शन पे क्लिक करेगा तो ये कुछ इस प्रकार से आ जाएगा और यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पे आप प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है और उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके आप अपना मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप में सेव करके रख सकता है इनकेस आपके पास कोई भी प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है तो। इनकेस आपका प्रिंटर कुछ भी प्रिंटर कनेक्टेड है तो आप यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके फिर उसको आप कंटिन्यू डायरेक्ट आप प्रिंट कर सकता है। और कंफर्मेशन पेज यहाँ से मिलेगा और वो कंफर्मेशन पेज जो है कि दो पेजेस का हो सकता है, तो अगर आप हो सके तो उसको एक ही पेज में बोथ साइड करके आगे पीछे करके प्रिंट कर सकता है। और जो जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किया है उसके साथ अटैच करना है। और ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको हम कंफर्मेशन पेज भी बोल रहे हैं, इसका आपको दो पेज मतलब आ, निकलना है, ठीक है। तो एक वाला मतलब एक पेज में बोथ साइड करके करो और दूसरा पेज में भी बोथ साइड करके करो, ताकि आपका मतलब नंबर्स ऑफ पेजेस जो कम हो, इसलिए क्योंकि ये एप्लीकेशन फॉर्म और कंफर्मेशन पेज जो है कि दो पेज का है, वो सिंगल पेज में एडजस्ट नहीं हो पाएगा, जिसके लिए सिंगल पेज में एडजस्ट होने के लिए आपको उसको बोथ साइड में करना होगा। तो ऐसे करके आपको दो कर दो तुक आपको करना है। एक वाला को आप अपने पास रखना है, दूसरा वाला को क्या करना है, अपना इंस्टीट्यूट पे जमा करना है। जैसे कि आप कॉलेज में हैं बोलने से, तो उसके साथ जो जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया था उसको जेरोक्स करके साथ में अटैच करके, यानी कि स्टेपल मार के, फिर वहाँ पे आपका साइन करने का जगह होगा तो वहाँ पे साइन कर लीजिए। प्रिंसिपल का सील एंड सिग्नेचर ले लीजिए। और जहाँ पे सबमिट करता है scholarship वगैरह का, उसका अलग से रूम होगा अपना अपना कॉलेज में, अपना अपना इंस्टीट्यूट में, अपना अपना स्कूल में, तो वहाँ पे अलग से उसके लिए जगह होगा, वहाँ पे आप जाके सबमिट कर देना है, ठीक है। और रहा बात राजीव गांधी यूनिवर्सिटी का, तो यूनिवर्सिटी का बात करेगा तो आपको क्या करना है, कंफर्मेशन पेज में अपना सिग्नेचर करना है, फिर अपना डिपार्टमेंट से एचओडी का साइन कहीं साइड खाली जगह पे साइड पे ले लेना है। और वहाँ पे जो हेड ऑफ द इंस्टीट्यूट वगैरह को आपको साइन कराने के लिए शायद रजिस्ट्रार वगैरह का साइन चाहिए होता है, जो आपको आरजीयू का एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक पे एकेडमिक ब्रांच पे आपको वो ले जाके उसका साइन वगैरह ले लेना है। तो ऐसे ले लेने के बाद फिर आपको वो उसको लेके साइन हो जाने के बाद फिर आपको बी सेट में जाके जमा कर देना है। ये रहा राजीव गांधी यूनिवर्सिटी का। और कॉलेज स्कूल वाला का तो और भी आसान होता है और कॉलेज का तो और भी आसान।
और आरजू का थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट होता है, तो इसलिए थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, तो ऐसे करके आपको कर लेना है, ठीक है। तो उसको सबमिट करने के बाद बस हो गया। उसके बाद फिर आपका स्टेट लेवल में वेरीफाई होना है, फिर नेशनल लेवल में वेरीफाई होना है। मतलब स्टेट लेवल बोले तो इंस्टीट्यूट लेवल पे एक बार वेरीफाई हो, उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको बस बीच बीच में लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन को स्टेटस को चेक करते रहना है। दो स्टेज में वेरीफाई होगा, एक आपका इंस्टीट्यूट लेवल में, दूसरा आपका स्टेट लेवल में। तो बीच में डिफेक्ट हो गया और आपको पता ही नहीं चला है, ऐसे होने से फिर आपका गलती हो जाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, बीच बीच में आपको लॉगिन करके चेक करते रहना है। तो आगे बात में हम और भी बात करेंगे कि ऐसे कुछ प्रोसेस होने से तो कैसे करना है और क्या जो क्या है वो सारा चीज़ को हम अलग से बात में फिर इफ़ पॉसिबल बात करने की कोशिश करेगा। तो मैं आशा करूँगा कि इस वीडियो पे कम्प्लीटली मैंने आप लोगों को अच्छे से इन्फॉर्मेशन को समझा पाया है। तो अगर आप समझ गया बोलने से तो आप आगे आपको जो करना है वो आप कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद से कर सकता है, कॉन्फिडेंस है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगा अगर आपके पास कोई कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप कोई भी नियर बाई साइबर पे, जहाँ पे मतलब साइबर वाला अच्छा से कर देता है ऐसे वाला में, वैसे तो सब तो अच्छा से कर देना चाहिए, लेकिन कुछ कुछ जगह पे क्या होता है कि जो न्यू लर्नर होता है तो उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है। फिर भी उसको भी आप अपना, आप इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी सारी चीज़ आपको मालूम है तो उसको गाइड करते हुए भी करने दे सकते हैं, वो आपका ऊपर है, ठीक है। तो आप खुद पर कॉन्फिडेंस है तो you can do it by yourself, otherwise you can go to the cyber वाला भैया, ठीक है। तो इस वीडियो को आप आगे भी शेयर कर सकते हैं और शेयर करना बिल्कुल फ्री है। उसके बाद मेरा चैनल में इस तरह के वीडियोस काफ़ी सारे डालता रहता है, तो आप मुझे YouTube पे Subscribe कर सकते हैं और Telegram चैनल है वहाँ पे ज्वाइन करके रख सकते हैं और Facebook पेज में भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टा में भी रहता हूँ एक्टिव, तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर सकता है, ठीक है।